हे गाइस, आज की इस वीडियो में हम लोग जानने वाले हैं NCHM Counselling 2ndRoun Counselling के Choice Locking Process के बारे में। सो पूरी डिटेल से हम लोग देखेंगे किस तरीके से Choice Locking करना है। इससे पहले चॉइस मॉडिफिकेशन के ऊपर हम लोगों ने ऑलरेडी वीडियो बना रखा है, तो उस वीडियो का लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। अगर अभी तक आपने वो प्रोसेस नहीं किया है तो नीचे दिए गए वीडियो के लिंक पे क्लिक करके आप वो चॉइस मॉडिफिकेशन वाला वीडियो देख सकते हो और अपना चॉइस मॉडिफिकेशन कर सकते हो। तो अभी चॉइस लॉक, Locking Process करने के लिए सबसे पहले हम लोगों ने NCHM Counselling के ऑफिशियल वेबसाइट पे आ जाना है। इस वेबसाइट का लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। जैसे आप उस लिंक पे क्लिक करते हो आपके सामने इस तरीके का इंटरफेस ओपन होकर के आ जाता है। अब यहाँ पे सिंपली हम लोगों ने अपना रोल नंबर, पासवर्ड और साथ साथ नीचे दिया गया सिक्योरिटी पिन डाल करके साइन इन कर लेना है। जैसे ही आप साइन इन करते हो आपका प्रोफाइल इस तरीके से ओपन होकर के आ जाता है। अब यहाँ पे आप देख लोगे जो हमारा, अ, Choice Locking, अ, स्टेटस है वो यहाँ पे अनलॉक दिख रहा है। अभी अभी थोड़ी देर में हम लोग जब पूरा लॉकिंग प्रोसेस कर लेंगे उसके बाद यहाँ पे अनलॉक, अ, नहीं दिखेगा, लॉक शो करेगा। चॉइस लॉक करने से पहले आप एक बार अपना चॉइस फिलिंग देख लें, अ, कंफर्म कर लें कि आपने जो भी चॉइस फिलिंग में जो, जिस सीक्वेंस में सब चीज़ आपने डाला है, जो भी कॉलेज को आपने डाला है, अगर वो सब सही है उसके बाद ही आप चॉइस लॉक प्रोसेस में जाएँ। तो सबसे पहले आप चॉइस, अ, फिलिंग आपने जो भी किया उसको कंफर्म कर लें। आफ्टर that home page पे आ जाना है। होम पे आने के बाद आपको यहाँ पे Choice Locking का जो ऑप्शन है वो दिख रहा होगा, इस पे सिंपली हम लोगों ने क्लिक कर देना है। जैसे आप यहाँ क्लिक करोगे नीचे में आपको आपका जो भी चॉइस फिलिंग है वो सब भी दिख रहा होगा और यहाँ I agree to lock my choices पे सिंपली क्लिक कर देना है। जैसे आप यहाँ पे क्लिक करोगे आपसे आपका पासवर्ड मांगा जाएगा। आप अपना पासवर्ड डालने के बाद यहाँ येस लॉक पे क्लिक कर दोगे। जैसे ही आप क्लिक करते हो आपका जो Choice Locking Process है वो कंप्लीट हो जाता है और आपका चॉइस लॉक हो जाता है। एक चीज़ यहाँ पे ध्यान से समझो कि एक बार जब आप चॉइस लॉक कर लेते हो उसके बाद फिर आप चॉइस में कुछ भी मॉडिफिकेशन नहीं कर सकते, मतलब आप चॉइस चेंज नहीं कर सकते। येस लॉक करते ही आपका जो होम पेज है वो ओपन होकर के आ जाएगा और यहाँ पे अब आप, आप अपना Choice Locking स्टेटस देख लोगे, ये लॉक्ड दिख रहा है, मतलब अब आपने अपना जो Choice Locking Process है उसको कंप्लीट कर लिया है। अब आप यहाँ पे नीचे प्रिंट लॉक चॉइस पे क्लिक कर लोगे और जो आपका Choice Locking लेटर है इसको आप थोड़ा सा स्क्रॉल डाउन करोगे तो नीचे आपको डाउनलोड, अ, लॉक्ड चॉइस लेटर का ऑप्शन मिल जाएगा। इस पर क्लिक करके ये पीडीएफ आप डाउनलोड करके रख लेना। सो गाइज यही था Choice Locking Process. सेम इसी तरीके से आपको अपना Choice Locking का जो प्रोसेस वो कंप्लीट कर लेना है, डन कर लेना है। सो उम्मीद करता हूँ कि वीडियो आपको पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक करें, मैक्सिमम शेयर करें सभी स्टूडेंट्स के पास जिससे उनके भी हेल्प हो सके। अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को Subscribe नहीं किया है तो NCHM Counselling और Hotel Management से रिलेटेड हर एक लेटेस्ट अपडेट लेने के लिए Hotel Management Helper YouTube channel को Subscribe करके बेल आइकन जरूर प्रेस कर दें, जिससे आने वाले सारे इंपॉर्टेंट अपडेट की नोटिफिकेशंस आपको मिलती रहे। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।